कल भारत के वाणिज्य मंत्रालय ने निर्यात आयात के आंकड़े जारी किए। 2024-25 की पहली छमाही यानी अप्रैल से सितंबर तक की अवधि में जो सालाना आधार पर 4.8 फीसदी की बढ़त के साथ जो एक भारत का एक्सपोर्ट है वो तीन सौ तिरानवे अरब डॉलर के स्तर पर पहुंच गया है। पिछले साल की अगर तुलना करें तो इसी अवधि में ये 375 अरब डॉलर के स्तर पर था। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक चालू वित्त वर्ष के पहले छह महीने में कुल माल निर्यात यानी जो गुड्स का एक्सपोर्ट है उसकी वैल्यू 213 अरब डॉलर रही। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की सितंबर अप्रैल सितंबर अवधि के दौरान ये आंकड़ा 211 अरब डॉलर के स्तर पर था, यानी करीब करीब एक फीसदी की बढ़त दिखाई दी है। अप्रैल सितंबर के दौरान सर्विसेज एक्सपोर्ट्स के में नौ फीसदी से ज़्यादा का उछाल दर्ज किया गया है। यह अनुमान लगाया गया है वाणिज्य मंत्रालय की तरफ से। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के मुताबिक भारत का निर्यात सितंबर में माल और सर्विसेज दोनों को मिलाकर के पैंसठ अरब डॉलर से ज़्यादा रहने की उम्मीद है। इसमें सालाना आधार पर तीन दशमलव सात छः फीसदी की सकारात्मक वृद्धि देखी गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़े और क्या कहते हैं ये आंकड़े, उनको समझने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर अजय सहाय, जो कि सीईओ हैं, महानिदेशक हैं फीओ के। डॉक्टर साहब, बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए। सितंबर तक के आंकड़े हमारे पास आ गए हैं सर। छः महीने की अगर हम प्रगति पर ध्यान दें, इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट था कि आ, साल के हम लोग अभी आधा आधा रास्ता हमने तय कर लिया है, तो कैसे देखते हैं आप इन नंबर्स को जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट के कल जारी किए गए हैं सर?
देखिए, जब तक हम ग्लोबल हेडविंड्स को देखते हुए नंबर्स काफ़ी इनकरेजिंग हैं। अभी भी हमारा गुड्स एंड सर्विसेज एक्सपोर्ट करीब करीब पाँच परसेंट ग्रोथ दिखा रहा है और हम देखते हैं कि जो सेकेंड हाफ होता है जनरली इसमें एक्सपोर्ट ज़्यादा पिकअप हो रहा है। तो जो हमारा अभी तक का जो टोटल सिक्स मंथ्स का जो एक्सपोर्ट हुआ वो अराउंड 393 है, लेकिन हमें लगता है कि ये साल हम गुड्स एंड सर्विसेज करीब 825 बिलियन डॉलर तक के आसपास पहुंच जाएंगे। और अगर हम 825 बिलियन डॉलर पहुंचते हैं तो एक बहुत अच्छा कदम होगा, क्योंकि जिस तरह की वैश्विक स्थिति है उसको देखते हुए बहुत से चैलेंजेस हैं, बहुत सी इकॉनमीज का एक्सपोर्ट डाउन जा रहा है और अगर हम अपना एक्सपोर्ट मेंटेन किए हैं तो ये हमारे एक्सपोर्ट की रेजिलियंस दिखाता है। एक चीज़ और बहुत ज़रूरी है इंडिया के कंटेक्स्ट में कि हमारा डोमेस्टिक मार्केट बहुत ज़्यादा ही ल्यूक्रेटिव है, तो बहुत से केसेस में जहां हम एक्सपोर्ट पर प्रेशर देखते हैं वहां काफ़ी लोग डोमेस्टिक मार्केट में जा, चले जा रहे हैं, जिससे कि एक्सपोर्ट फिगर प्रभावित हो रहा है, लेकिन उनकी कंपनियों पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूंगा, अगर सेरेमिक्स देखिए, जिस तरह का बढ़ा हुआ है, सेरेमिक्स एक्सपोर्ट इंडिया का डाउन हुआ है।
जी।
हम लोग ने इसमें एनालिसिस की तो बहुत से सेरेमिक्स प्रोड्यूसर ने बोला कि इंडिया का डोमेस्टिक मार्केट इतना अच्छा हो गया, जैसे बड़े-बड़े स्टोर्स आ गए हैं, तो उनको कोई लॉस नहीं हो रहा है, वो एक्सपोर्ट की जगह आज की डोमेस्टिक मार्केट में चले गए हैं, क्योंकि उनका जो मार्जिन है वो डोमेस्टिक मार्केट में बहुत अच्छा है। तो एक जो ग्रोइंग इकोनॉमी के साथ ये भी चैलेंज रहेगा कि जब आपका डोमेस्टिक मार्केट इतना अच्छा है तो एट टाइम्स ये भी होगा कंपनियां एक्सपोर्ट की जगह डोमेस्टिक मार्केट में जाएंगी।
ये ये एक नया ट्रेंड आप बता रहे हैं सर कि कुछ कंपनियां एक्सपोर्ट के बजाय जो उनको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है वो डोमेस्टिक मार्केट में दिख रहा है। लेकिन सर सर्विसेज का क्या है? अभी सर्विसेज में अभी जो आकलन किया गया, हालांकि अभी आरबीआई ने जारी नहीं किया है सितंबर के आंकड़े अगस्त तक के हमारे पास हैं, लेकिन नौ फीसदी से ज़्यादा की जो बढ़त दिखाई दी है सर्विसेज में, उसकी वजह, इस इस उम्मीद की वजह क्या है और आगे जाते हुए आप सर्विसेज का ट्रेंड कैसे देखते हैं?
देखिए, सर्विसेज में अब हम देख रहे हैं कि IT and IDML services तो इंडिया के लिए बहुत पॉजिटिव हमेशा रही हैं, लेकिन जब से ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर्स इंडिया में स्टैब्लिश हो रहे हैं तो और भी कोर सर्विसेज हो, चाहे वो आर एन डी सर्विसेज हो, टेक्नोलॉजी रिलेटेड सर्विसेज हो, कोर मैनेजमेंट सर्विसेज हो, इनका बिजनेस ही बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। और हमने अभी तक देखा कि जो ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर्स थे अभी तक मल्टीनेशनल कंपनीज सेटअप कर रही थी, बट अब डोमेस्टिक लार्ज कंपनीज भी कर रही हैं। तो जिस तरह के ऐसे जो इंडिकेशंस हैं ये शो करते हैं कि आने वाले दिनों में इंडिया का जो सर्विसेज एक्सपोर्ट्स है वो बढ़ता रहेगा। और सर्विसेज में प्रॉब्ली जिस तरह के ग्लोबल फैक्टर्स होते हैं जो कि लॉजिस्टिक्स को इम्पैक्ट करते हैं, वो भी सर्विसेज के एक्सपोर्ट को नहीं इम्पैक्ट करते, because services non generally digitally delivered है और इन पर्सन डिलीवर्ड है। तो हमें लगता है इनका स्कोप बहुत अच्छा है। इस साल भी हमें लगता है कि हम ये पूरा फाइनेंशियल ईयर अराउंड 375 से 380 बिलियन डॉलर तक का सर्विसेज एक्सपोर्ट दिखाएंगे। और बाय 2030 एज ऑफ नाउ हमें ये लग रहा है दोनों हमारे एक्सपोर्ट सेक्टर, चाहे गुड्स हो चाहे सर्विसेज हो, वो एक ट्रिलियन डॉलर ईच की तरफ इंडिया को ले जाएंगे।
सर अब मैं कंट्री स्पेसिफिक का चर्चा आपके साथ करना चाह रहा हूं और सबसे पहले चाइना का ही उदाहरण लेते हैं, क्योंकि आपने अपने अभी बीते दिनों डेलीगेशन को भी आपने लीड किया, चाइना लेकर के गए। चीन के साथ जो हमारे संबंध है सर ट्रेड को लेकर के, वो किस दिशा में जा रहे हैं? अब, अब पूरी पूरी कहानी से परिचित हैं आप, तो थोड़ा सा बताएं कि हम लोग किस तरह से एक्सप्लोर कर रहे हैं चाइना एज अ मार्केट और कैसे देख रहे हैं इंडिया चाइना ट्रेड के इस पूरे ट्रेंड को।
देखिए, अगर आप इंडिया चाइना ट्रेड का ट्रेंड देखिए तो ऑफकोर्स अगर आप फर्स्ट सिक्स मंथ्स के इंपोर्ट नंबर देख रहे हैं तो चाइना से भी करीब छह परसेंट की इंडिया की इंपोर्ट ग्रोथ हुई है, बट ओवरऑल चाइना का शेयर इंडिया एक्सपोर्ट में डाउन होता जा रहा है।
हम्म
दो साल पहले देखिए हमारा चाइना का import total hundred billion dollar plus था, अब फर्स्ट सिक्स मंथ में अराउंड 41 बिलियन डॉलर का हम इंपोर्ट देख रहे हैं। कुछ सेक्टर्स हैं जहां इंडियन इकोनॉमी की रिक्वायरमेंट के लिए शायद हमें चाइना से कुछ चीजें इंपोर्ट करने लगे हैं, बट जो पीएलआई स्कीम जिन सेक्टर्स को इस समय फोकस कर रही है वो सेक्टर्स ऐसे हैं जिसमें कि मेजर इंपोर्ट्स इंडिया का चाइना से हो रहा है।
करने पड़ेंगे। जी जी।
तो जिस तरह की एक पीएलआई स्कीम की सक्सेस आ रही है, हमें लगता है नेक्स्ट फोर टू फाइव इयर्स में हमारा डिपेंडेंस ऑन इंपोर्ट्स कम हो जाएगी and more so imports from China कम हो जाएगा। जहां तक एक्सपोर्ट्स का सवाल है, हम लोगों ने ये भी देखा है कि चाइना इनफैक्ट स्लो हो रहा है, डिमांड चाइना में हिट कर रही है, तो हमारा एक्सपोर्ट्स होता है चाइना में थोड़ा प्रभावित हो बिकॉज चाइना का ओवरऑल इंपोर्ट्स भी डाउन जा रहा है और इकोनॉमीज में चैलेंजेस है। ये इसी तरह विजिबल है कि जब चाइना ने एक ट्रिलियन डॉलर युआन का अपना पैकेज दिया, फाइनेंशियल सपोर्ट दिया, तो एक दिन स्टॉक मार्केट 27% बढ़ गया, बहुत जगह से फ्लाइट ऑफ कैपिटल चाइना के हो गए, ग्रेजुअली वो सॉर्ट आउट हो गया और फिर वो चैलेंजेस लग रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि आने वाले दिनों में हमारा इंपोर्ट चाइना से ग्रेजुअली कम होता जाएगा और हमारा एक्सपोर्ट एज हम जब वैल्यू एडेड सेगमेंट में जाएंगे तो वो बढ़ते जाएंगे।
सर, अगर सेक्टर्स की बात करें तो अगले छः महीने में, चूंकि आपने कहा कि एच टू में हम बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं और बिजी सीजन भी आ रहा है, बहुत सारे एक्सपोर्ट ऑर्डर्स होंगे, तो कौन से सेक्टर्स हैं जिनको जिनसे आपको ज़्यादा उम्मीद है और ख़ासतौर पर जो इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट्स है सर, उसमें आपको कैसा ट्रेंड दिखाई दे रहा है आगे जाते हुए छः महीनों में?
देखिए, इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट्स हमारा सबसे डोमिनेंट सेक्टर है और अभी भी रिसेंट डेटा देखें तो इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट में करीब करीब 10.7% ग्रोथ आई है, जो कि अच्छा नंबर है। खाली इंजीनियरिंग नहीं, हम बहुत से सनराइज सेक्टर्स जो एक्सपोर्ट में हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग कहें, इलेक्ट्रॉनिक्स कहें, फार्मास्यूटिकल्स कहें, आने वाले दिनों में हम इनका अच्छा एक्सपोर्ट देखना चाहेंगे। एक बहुत अच्छा डाटा हमें इस बार ये लग रहा है कि हमारे जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर्स थे जो बहुत स्ट्रगल कर रहे थे, इस बार उन्होंने बड़े अच्छे फिगर दिए हैं।
जी।
अगर आप एपरल सेक्टर को देखिए तो करीब सत्तर परसेंट ग्रोथ एपरल सेक्टर्स में आई हुई है।
हम्म।
बहुत से, अगर आप एग्रीकल्चर रिलेटेड सेक्टर देखेंगे, कॉफी के एक्सपोर्ट में 75% से ज्यादा ग्रोथ आई है।
जी सर, जी
आप टोबैको के एक्सपोर्ट में 57% ग्रोथ आई है, हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट में 48% ग्रोथ आई है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट अप है, लेदर एक्सपोर्ट्स अप है। तो ये एक बहुत अच्छा इंडिया के लिए रहेगा, क्योंकि हमारी भी एक्सपोर्ट स्ट्रेटजी होगी उसमें हमें सनराइज सेक्टर, ट्रेडिशनल सेक्टर दोनों को पुश करना होगा।
जी सर।
एक शायद हमें बहुत अच्छे एक्सपोर्ट नंबर दें, लेकिन दूसरे हमें जॉब क्रिएशन में ज्यादा मदद करेंगे।
सर, इसी नोट पर बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे आपको इकोनॉमी टुडे में शामिल होने के लिए। और बहुत डिमांड आ रही है कि जो नए एक्सपोर्ट्स की शुरुआत करना चाहते हैं उसको ले, लेकर कोई एक कार्यक्रम किया जाए, हम ज़रूर आपसे संपर्क करेंगे। फिलहाल धन्यवाद आपका और आगे बढ़ते हैं, एक छोटा सा ब्रेक लेना पड़ेगा, ब्रेक के उस पार खबरें और भी हैं, देखते रहिए।